क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के साथ साथ बेटियों को समझाओ क्या हमारी और आपकी जिम्मेदारी नहीं है? तो फिर आप क्यों इस फिल्म को धर्म का चश्मा लगा के देख रहे हो? और अगर आपको देखना है तो हर फिल्म को इस चश्मे से देखो, सिर्फ मेरी फिल्म को क्यों? मुझे दुख होता है, मैं खुद को असुरक्षित महसूस करती हूँ अब भारत में।
बॉलीवुड एक पैटर्न फॉलो करता है जिसके अंदर जो लड़का है वो मुसलमान होगा या फिर पाकिस्तानी होगा, और जो लड़की होगी भले ही वो रियल लाइफ में मुसलमान हो लेकिन मूवी के अंदर उसे हिंदू बताया जाएगा। तो बॉलीवुड के मुताबिक अगर इस चीज को उल्टा कर दिया जाए, इस चीज को धर्मांतरण से जोड़ दिया जाए और सच्चाई को दिखाया जाए, तो बॉलीवुड के लिए यह मूवी खतरा बन जाता है। नमस्कार साथियों, जय सनातन। मेरा नाम है Ashutosh Jha. आज हम देखने वाले हैं the conversion movie को किस तरह से परेशान किया जा रहा है, किस तरह से इसे रोका जा रहा है मार्केट में लॉन्च करने के लिए। तो Conversion movie को जिस तरह से आज मार्केट के अंदर रोका जा रहा है, इसी को लेकर काजल जी ने एक वीडियो जारी करते हुए बताया है कि किस तरह से सेंसर बोर्ड इन्हें परेशानी में ला रहा है। तीन तीन बार स्क्रीनिंग हो चुकी है लेकिन सेंसर बोर्ड इसे पास नहीं कर रहा। अब क्यों नहीं कर रहा यह तो बॉलीवुड अच्छी तरह से जानता है। ये वही मूवी है जिस मूवी का ट्रेलर आपको रिव्यू देते देते जब हमारे कौशिक जी ने, जिसे आप सब लोकतंत्र और बाबा कहते हो, उनका चैनल उड़ा दिया क्योंकि कराची वुड के अंदर उन्होंने एक हमला बोल दिया, उसके बाद कई लोगों को मिर्ची लग गई। तो आखिरकार पूरा मामला क्या है और किस तरह से इन्हें प्रताड़ना दी जा रही है, यह आप स्वयं सुनिए।
काजल हिंदुस्तानी की ओर से भारत माता की जय, वंदे मातरम। आठ अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को हमने the conversion film release करने की घोषणा की थी, जो आज हम रिलीज नहीं कर पाए और ये कहते हुए भी मुझे बहुत दुख हो रहा है। सेंसर ने हमें अभी तक सर्टिफिकेट नहीं दिया है। तीन तीन स्क्रीनिंग हो चुकी है और हर स्क्रीनिंग के हमने पैसे भरे हैं। क्यों अटकाया भटकाया लटकाया जा रहा है या किस दबाव में इस फिल्म को रोका जा रहा है मुझे नहीं पता। लेकिन मैं एक सवाल करती हूं भारत की बेटी होने के नाते कि हम नौ दिन दुर्गा की आराधना तो करते हैं और उस संकल्प से अगर मैं ये फिल्म बनाती हूं कि भारत की बेटियों को मां दुर्गा की तरह शक्तिशाली बताएंगे और इन विधर्मियों का जो लव जिहाद का एजेंडा है उसको एक्सपोज करते हुए हमारी बच्चियों को अगर हम जागरूक कर रहे हैं तो इसमें हम क्या गलत कर रहे हैं? जो उस कुर्सी पे बैठा है, मेरा उससे ये सवाल है, आप भी तो किसी बेटी के पिता होंगे और भारत की बेटी क्या आपकी बेटी नहीं है? क्या उसको अगर हम जागरूक कर रहे हैं तो हम कोई गलती कर रहे हैं? हमारी बेटियां लव जिहाद के जरिए धर्मांतरण करती है, सूटकेस में मिलती है, जला दी जाती है, दफना दी जाती है, लटका दी जाती है। उन बेटियों को हम अगर जागरूक कर रहे हैं तो क्या कुछ गलत कर रहे हैं? क्या भारत की बेटी की सुरक्षा की जिम्मेदारी इस समाज की नहीं है? क्या बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के साथ साथ बेटियों को समझाओ क्या हमारी और आपकी जिम्मेदारी नहीं है? तो फिर आप क्यों इस फिल्म को धर्म का चश्मा लगा के देख रहे हो?
और अगर आपको देखना है तो हर फिल्म को इस चश्मे से देखो, सिर्फ मेरी फिल्म को क्यों? मुझे दुख होता है, मैं खुद को असुरक्षित महसूस करती हूँ अब भारत में। मुझे अभिव्यक्ति की आज़ादी नहीं है, मेरी कोई क्रिएटिव फ्रीडम नहीं है, मेरी आर्टिस्टिक फ्रीडम नहीं है, क्योंकि मैं हिंदू हूँ, क्योंकि मैं मेजोरिटी से बिलोंग करती हूँ, इसलिए हमेशा विक्टिम मैं ही रहूंगी। क्यों मेरे साथ ये अन्याय होता है, ये भेदभाव होता है? हम एक तरफ दुर्गा की पूजा तो करते हैं, लेकिन आज इस महिला को और इसकी आवाज को जो दबाया कुचलाया जा रहा है, क्यों उनसे सवाल नहीं हो रहे हैं?
अब ये पूरा वीडियो सुनने के बाद आप लोग को समझ में आ गया होगा कि सेंसर बोर्ड किसकी साइड में है और क्यों आखिर the conversion movie को पास नहीं किया जा रहा। क्योंकि इसके अंदर सच्चाई दिखाई जा रही है, इसके अंदर बताया जा रहा है कि हिंदू लड़कियों का धर्मांतरण करके उन्हें सूट केस में घर वापसी किया जाता है, भले वो चाहे आई ए एस ऑफिसर हो या फिर कोई एथलेट हो या फिर कोई आर जे हो, कोई भी इन धर्मांतरण के खेल से बच नहीं पाया है। तो ये सारी सच्चाई बॉलीवुड के आंखों के सामने है, लेकिन वो दिखाना नहीं चाहते और जिसकी वजह से the conversion movie को यहां पर रोक लगा दी गई है। अब पता नहीं ये Conversion movie कब रिलीज होगी, कब हमारे आंखों के सामने आएगा और कब लोगों के आंख से पट्टी हटेगी। अब ये सारी चीजें the conversion movie को किसी भी तरह से रिलीज ना होने के लिए की जा रही है, यानी कि पूरा एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। The conversion movie को यहीं पर बर्खास्त कर दिया जाए और Conversion movie के जितने भी निर्माता है उन सभी को लॉस का सामना करना पड़े। साथ ही साथ जो सच्चाई है वो सच्चाई आप लोगों तक आ ना सके। ये एक रहा बॉलीवुड का एक फेस, और दूसरा फेस आपके सामने है। kanika kapoor और sunny leone के द्वारा एक गाना किया जाता है। kanika kapoor गाना गा रही है, sunny leone बहुत ही सुंदर से उस पर नाच रही है। गाने के शब्द कुछ इस तरह से हैं कि मधुबन में राधा नाचे। अब ये राधा जो है मधुबन में नाचती है, कभी राधा सेक्सी हो जाती है, माफ करिएगा शब्दों के लिए, लेकिन ये सारे शब्द आपके बच्चे गुनगुनाते हैं, इसी गानों के ऊपर डांस करते हैं और राधा रानी को लेकर ऐसे अपमान भरे शब्द अक्सर आप लोगों ने सुने ही होंगे। मैं sunny leone से कुछ ज्यादा एक्सपेक्ट करता नहीं हूं क्योंकि उसके लिए वो सारी चीजें नॉर्मल है, लेकिन kanika kapoor, इसके मुंह से जो शब्द निकल रहे हैं उसे आप ठीक से सुनिए।
नाचे मधुबन में राधिका नाचे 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 नाचे। Wasn't that fun, guys? अब आपकी गाने की बारी है। इस गाने के ट्रैक पर खुलकर गाओ और रील्स बनाओ। Use hashtag really famous and you can win a chance to feature in the official music video. So what are you waiting for?
तीस सेकंड का वीडियो रिकॉर्ड करने के लिए चार बार टेक ले लिया, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन आप लोग यहां पर एक मानसिकता देख सकते हो। कुछ दिन पहले ही खबर आई थी कि कॉन्डम को नवरात्रि से किस तरह से रिलेट किया जाता है, यानी कि गर्भ निरोधक को नवरात्रि से रिलेट करने के लिए इनको पूरी छूट है, लेकिन सच्चाई दिखाने के लिए जिस तरह से कन्वर्जन सामने आता है उसे रोक लगा दी जाती है। और भले ही लाख विरोधक बाद भी पद्मावत जैसी मूवी, पीके जैसी मूवी रिलीज भी हो जाती है और हिंदू आस्था के ऊपर प्रश्न चिन्ह उपस्थित करते हुए हमसे दो सौ, दो सौ, तीन सौ, तीन सौ करोड़ का धंधा भी कर लेती है। तो भैया ये आपके ऊपर निर्भर करता है कि मार्केट में क्या चीज चलेगी और क्या चीज को नहीं चलना है। तो ये कोई डिसाइड नहीं करेगा कि कौन से मूवी को ऊपर ले जाना है और कौन से मूवी को नीचे गिराना है।
इन जैसे लोग जो नवरात्रि को गर्भ निरोधक के साथ जोड़ते हैं, इन जैसे लोग जो राधा रानी को अश्लीलता के साथ परोसते हैं, इनको आप लोग देखना पसंद करते हो, इनको आप एक्सेप्ट कर लेते हो, इनको मंजूरी दे दी जाती है। लेकिन कन्वर्जन जैसी मूवी जो सच्चाई दिखा रही है, जो लाखों हिंदू बेटियों को मरने से, मौत के मुंह में जाने से बचा रही है, उस मूवी को रोका जा रहा है, फिर भी हमारे मुंह से एक आवाज नहीं। क्यों? साथियों, आने वाले समय में अगर Conversion movie के ऊपर ऐसे ही रोक लगा दी जाएगी तो इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकेगा कि अगर आप आने वाले समय में लोगों तक सच्चाई पहुंचाना चाहोगे तो आप freedom of speech, freedom of expression, इन सारी चीजों का उपयोग नहीं कर सकोगे, क्योंकि ये सारी चीजें एक लिमिटेड लोगों के लिए सीमित है और इस टॉपिक पे कोई बात नहीं करेगा। अब देखते हैं कि अब क्या होगा कन्वर्जन के साथ, और साथ ही साथ kanika kapoor का ये गाना, इसके साथ क्या करना है ये मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं। अगले वीडियो के अंदर मिलते हैं, तब तक के लिए जय सनातन।